Good morning students, you all are welcome to the channel. Students, हम लोग अपनी Python Programming सीरीज में सेट टॉपिक पढ़ रहे थे। लास्ट जो लेक्चर आया है मेरा वो है Python के जो सेट के मेथड्स हैं, मतलब प्री डिफाइंड मेथड्स जो Python ने हमें दिए हैं सेट को ऑपरेट करने के लिए, उसका वो पार्ट वन था। उसमें मैंने टोटल पाँच मेथड्स को एक्सप्लेन करा था, add, copy, clear, intersection and one is difference. ठीक है स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर, आज का जो लेक्चर है उसी का कॉन्टिन्यूएशन है। आज हम पार्ट टू में बचे हुए अदर मेथड्स को कवर करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलते हैं हम अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। सबसे पहले आज की मैं हेडिंग डाल लेता हूँ, लास्ट लेक्चर वाली हेडिंग है हालांकि, Methods Of Sets In Python, जिसमें मैं ये भी लिखा देता हूँ स्टूडेंट्स कौन कौन से मेथड मैं करा चुका हूँ, जिसमें हमने लास्ट लेक्चर में आपको इन मेथड्स की वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, जिसमें हमने method number one that is add ये कर लिया है। ठीक है, और आपको वीडियो मेरी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऐड के बाद क्लियर कर लिया है हमने, थर्ड कॉपी कर लिया है, फोर्थ डिफरेंस कर लिया है, and last one is fifth intersection कर लिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मैंने आपको पहले भी बताया था कि सेट जो टॉपिक है या इसके जो मेथड्स हैं, इलेवेंथ क्लास में मैथमेटिक्स में जो भी बच्चा इलेवेंथ में मैथमेटिक्स से था उसने मैथ्स में एक चैप्टर पढ़ा होगा सेट्स, ठीक है ना, इलेवेंथ या ट्वेल्थ, इलेवेंथ में ही है शायद वो, तो बिल्कुल उसी से रिलेटेड इसके मेथड्स है। जैसे आप इंटरसेक्शन मेथड देख रहे हो तो भाई सेट का इंटरसेक्शन पता है ना आपको कि कॉमन एलिमेंट निकाल के देता है ये, तो वही सेम इंटरसेक्शन यहाँ पे भी सेम है। तो आपको पिछली वीडियो में क्लियर हो जाएगा, मैंने विद एग्जांपल लिखा है। आज हम बचे हुए आगे के मेथड्स करेंगे, जिसमें पहला मेथड है स्टूडेंट सिक्स्थ नंबर जिसे हम कहेंगे, उस मेथड का नाम है discard. Discard, C A R D. करता क्या है भाई discard method? This method, this method is used, एक मिनट मैं इसे ना कमेंट के अंडर कर लेता हूँ वरना बार बार रेड स्टेटमेंट देता रहेगा। This method is used to remove या डिलीट कह सकते हो अ स्पेसिफिक, स्पेसिफिक एलिमेंट। ठीक है, this method is used to delete a specific element. Syntax क्या है, आपको आपके सेट का नाम लिखना है। मान लो मेरे सेट का नाम एस टी है, डॉट डिस्कार्ड, और डिस्कार्ड के सर्कुलर ब्रैकेट के अंदर आप अपना वो एलिमेंट दे दोगे जिसे आपको डिलीट करना है स्टूडेंट्स। ठीक है, कैसे, एक छोटे से एग्जांपल से इसे समझते हैं। मान लो मेरे पास एक एस टी नाम की सेट है और उसमें कुछ एलिमेंट्स मैंने रखे हैं, करली ब्रैकेट से डिनोट होती है सेट, और एलिमेंट में है क्या, मैं नाम रख देता हूँ पाँच छः।
ठीक है, और इसके बाद मैं लिखता हूँ एस टी डॉट discard, ठीक है, और उसमें मैं एक एलिमेंट पास करता हूँ, that is मैं पहले पास कर देता हूँ राहुल, ठीक है, और इसके बाद मैं प्रिंट करता हूँ एस टी। तो आप नोटिस करोगे स्टूडेंट्स कि एस टी में से आपका वो जो राहुल नाम है वो रिमूव हो चुका होगा। मैं आपको रन करके कोड दिखा देता हूँ एक बार। वन, आप चेक करते हो कि सारे नाम आ रहे हैं बट राहुल हट चुका है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो पहला मेथड क्लियर, मतलब सिक्स नंबर discard. Discard के अगला मेथड है, इसका नाम है रिमूव, मेथड नंबर सेवेंथ है। ठीक है, रिमूव करता क्या है, this method is used to delete a specific element from the set. अब सर यही डेफिनेशन आपने discard में भी लिखाई और यही डेफिनेशन रिमूव में भी लिखा दी, तो दोनों में फिर डिफरेंस क्या है? डिफरेंस मैं अभी दिखाता हूँ, पहले आप देख लो कि रिमूव कैसे चल रहा है। S T dot remove and remove में भी सेम काम आपको करना है, that is क्या, अपना ई एल ई भेज देना है और ये आपके एलिमेंट को रिमूव कर देगा। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ discard की जगह बस मैं रिमूव लिख दे रहा हूँ भाई, कुछ चेंज नहीं कर रहा, discard की जगह बस मैंने रिमूव लिख दिया। सेम एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल अलग से नोट कर सकते हो अपने नोट्स में। ठीक है, रन करते हैं दोबारा कोड को और आप नोटिस करोगे कि रिमूव ने भी वही किया कि राहुल वाला जो नाम था उसको रिमूव कर दिया। तो फिर सर डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस मैं आपको दिखाता हूँ। Discard वापस से लिखता हूँ और discard में मैं एक ऐसा नाम पास करता हूँ जो मेरे सेट में है ही नहीं, that is मैं नाम पास कर देता हूँ नमन। अब आपको दिख रहा है कि नमन नाम का नाम मेरे सेट में नहीं है। रन करते हैं कोड को और आप नोटिस करोगे कि उसने एरर नहीं दिया बट आपकी सेट में से कुछ डिलीट भी नहीं किया, पाँचों नाम एज it is छोड़ दिए और नमन क्योंकि नहीं था तो discard इग्नोर करके आगे बढ़ गया। क्यों? क्योंकि वो उसे डिलीट नहीं कर पाया। मगर सेम केस अगर मैं रिमूव के साथ करूँ तो मैं discard की जगह रिमूव कर देता हूँ और नमन पास करता हूँ। आप अब नोटिस करोगे कि रिमूव आपको एरर दे देगा। तो यही एक डिफरेंस है discard और रिमूव में, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। ठीक है, दोनों सेम ही काम करते हैं, बट यहाँ पे आप लिख सकते हो the remove method, the remove method returns an error if the element passed to it is not present in the set. <clears throat> Clear? बस इतना ही डिफरेंस है। तो होप सभी को रिमूव और डिस्कार्ड दोनों मेथड क्लियर हो गए। इसके बाद अगला मेथड, मेथड नंबर एट। इस मेथड का नाम है स्टूडेंट्स pop. भाई ये भी डिलीट ही करेगा क्योंकि आप लिस्ट विस्ट में पढ़ चुके हो कि pop का काम भी डिलीट है, मगर pop आपसे ना ही एलिमेंट मांगता है, पूछता है, ना ही आपसे उसकी नाम वाम कुछ नहीं। आप बस pop लगाओ, वो खुद ब खुद एक एलिमेंट अपनी मर्जी से सिलेक्ट करेगा और उसे डिलीट कर देगा। This method is used to delete a random element from the set. Syntax क्या है? Same, st dot st dot क्या pop, और pop के सर्कुलर ब्रैकेट में कुछ नहीं देना होता स्टूडेंट्स। जैसे मैं इसी कोड में एडिटिंग करता हूँ, यहाँ पे ये हटाया मैंने, यहाँ पे मैंने pop भेजा, ठीक है, और फिर मैं रन करता हूँ कोड को, तो आप नोटिस करोगे कि अपनी मर्जी से किसी भी एलिमेंट को उठाएगा pop और डिलीट कर देगा। रन करे, ये देखो भाई उसने अपनी मर्जी से कौन से नाम को डिलीट किया है, आ, कमल, कमल वाले नाम को उसने ऑटोमेटिकली खुद ब खुद डिलीट कर दिया। हाँ, सेट में एक एडवांटेज ये और है कि ये जिसको डिलीट करता है, this method also returns the element which is deleted. जो एलिमेंट ये डिलीट करेगा उसे साथ साथ रिटर्न भी करता है स्टूडेंट्स। रिटर्न का मतलब आप एक वेरिएबल बनाओ वैल नाम का और उसमें सेट की वैल्यू st dot pop की वैल्यू स्टोर करा दो, और यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं, हम एक स्टेटमेंट लिख देते हैं डिलीटेड एलिमेंट। जैसे पीछे मैंने अभी ढूंढा था ना, अब मुझे ढूंढने की भी जरूरत नहीं है, ये खुद बता देगा कि आपका डिलीटेड एलिमेंट ये वैल में पड़ा हुआ है, ठीक है, क्योंकि वो वैल्यू में रिटर्न करके जाएगा। रन करें एक बार इसको भी, और आप नोटिस करोगे कि इसने देखो किसको डिलीट किया है इस बार, कुणाल को, और आपको दिखाया भी है प्रॉपर कि डिलीटेड एलिमेंट इज दिस। तो ये था कौन सा मेथड, pop मेथड। होप सभी को pop भी क्लियर हुआ। अब आगे बढ़ जाते हैं pop मेथड से। नेक्स्ट नाइन्थ मेथड, मेथड का नाम है स्टूडेंट्स iunion. तो भाई सेट का यूनियन, जिसने मैथ्स पढ़ी है उसे पता होना चाहिए कि दो सेट्स का यूनियन क्या होता है। वो दोनों सेट्स को मर्ज कर देता है और जो कॉमन वैल्यू, इंटरसेक्शन की वैल्यू होती है उसे बस एक ही बार रखता है। कैसे, अभी हम देखते हैं। तो लिख देते हैं this method combines all the values in a single set of the two sets passed to it, it and the elements which are in the both sets sets occurs only once in the new set. ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखो भाई, ये हमें एक <coughs> नई सेट रिटर्न करता है। कौन? यूनियन मेथड। पहले मैं आपको सिंटेक्स बता देता हूँ भाई। यूनियन करने के लिए दो सेट्स की जरूरत पड़ेगी। मान लो आपका सेट वन है, एस टी वन डॉट आप यूनियन लिखोगे और यूनियन के ब्रैकेट में आप एस टी टू को दे देते हो। तो ये क्या करेगा, एस टी वन में एस टी टू, मतलब इन दोनों को क्या करेगा, यूनियन करेगा, जोड़ेगा, और जो कॉमन एंट्रीज है उसको एक ही बार रखेगा, दो बार नहीं रखेगा, और फिर आपको एक सेट रिटर्न करेगा, मतलब आप इसे कहीं स्टोर कराओगे। कैसे, मैं एक छोटे से एग्जांपल से इसे समझाता हूँ। मैं एग्जांपल यहाँ पे पूरा बदल देता हूँ। सेट वन में मैं इज इक्वल्स टू कुछ वैल्यूज रखता हूँ। वैल्यूज में है alphabet A, alphabet B, alphabet, oh sorry, alphabet D, alphabet K, alphabet N, alphabet P. ठीक है, इतने मैंने किसमें रखे, एस टी वन में। एक एस टी टू बनाता हूँ, उसमें भी कुछ चीजें रखता हूँ, जिसमें है पहले Z, फिर Z, फिर Y, फिर W, फिर कुछ कॉमन रख देता हूँ जैसे K, फिर D, और फिर एक M तो नहीं है ऊपर, या H नहीं है, H रख देते हैं। ठीक है, अब मैं इसके बाद लिखता हूँ val is equals to, ध्यान से देखना, S T one dot union method को बुलाता हूँ, यूनियन, और यूनियन के ब्रैकेट में एस टी टू को पास करता हूँ। मतलब सेट वन और सेट टू का यूनियन होगा और यूनियन होके वो वैल में रिटर्न हो जाएगा पूरी एक सिंगल सेट। रन करते हैं, प्रिंट करते हैं हम वैल को, रन करते हैं, आप देखोगे कि एस टी वन और एस टी टू मर्ज हो गई है और जो कॉमन एलिमेंट था वो सिर्फ एक बार आ रहा है। मतलब एक तो डी था कॉमन और एक के था। देखो डी और के की एंट्री एक ही बार दिखेगी और बाकी सारे मर्ज हो गए आपस में। ठीक है, मतलब एक सिंगल सेट मिली जिसमें सारे एलिमेंट मर्ज हुए। ये तो हुआ कौन सा मेथड, यूनियन। अब चलते हैं इसी से सिमिलर एक मेथड है जिसका नाम है अपडेट, अपडेट मेथड। ये क्या करता है students, the update method, the update method is used to join the second set, या मर्ज वर्ड ज्यादा बेटर होगा, ज्वाइन की जगह merge the second set into the first set and it also, also, uh, <clears throat> accepts the common elements in both sets only once। ठीक है, मतलब ये भी पहली सेट को दूसरी में मर्ज कर देता है स्टूडेंट। कौन? अपडेट। तो फिर सर फर्क क्या हुआ? फर्क ये हुआ भाई यूनियन एस टी वन और एस टी टू को मर्ज करके एक नई सेट देता है, वो एस टी वन और एस टी टू को नहीं बदलता। देखो मैं अगर प्रिंट करूँगा एस टी वन को तो एस टी वन जैसी है वैसी ही मिलेगी आपको, और प्रिंट करूँगा एस टी टू को तो एस टी टू भी जैसी है आपको वैसी ही मिलेगी। मतलब वो आपके सेट वन सेट टू को कुछ नहीं कर रहा, वो आपको अलग से एक सेट निकाल के दे रहा है। ये देखो कोई चेंज नहीं है दोनों में। हाँ, मगर अपडेट क्या है? अपडेट सेट वन में चेंजेस कराएगा। कैसे कराएगा मैं आपको दिखाता हूँ। S T one dot update, ये तो इसका सिंटेक्स हुआ अपडेट, और इसमें एस टी टू डालते हैं। ठीक है, तो देखना करेगा ये भी यूनियन ही स्टूडेंट्स, ये भी यूनियन ही करेगा, मतलब मर्ज करेगा, बट इसके लिए आपको अलग से वैल्यू लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि रिटर्न नहीं करता। S T one dot update और अपडेट के ब्रैकेट में हम डालेंगे एस टी टू, तो ये एस टी वन को बदल देगा। प्रिंट करता हूं अगर एस टी वन, तो वो जो मर्जिंग हुई है ना वो एस टी वन में हुई है, ना कि अलग से किसी वैल में। आप नोटिस करो, ये देखो एस टी वन आपका बदल गया। और अगर हम एस टी टू को प्रिंट करते हैं तो वो तो स्टूडेंट्स सेम ही रहेगा। रन करते हैं इसको भी और आप नोटिस करोगे कि एस टी टू सेम है, कोई चेंज नहीं है। तो होप सभी को यूनियन और अपडेट में भी डिफरेंस क्लियर हो गया कि यूनियन और अपडेट में डिफरेंस क्या है। अपडेट यूनियन आपको एक नई सेट देता है, वेयर एज अपडेट आपको <clears throat> पहली दूसरी सेट को पहली में मर्ज करके पहली को ही अपडेट कर देता है। तो होप सभी को ये भी क्लियर। इसके बाद अगला मेथड है इस डिसजॉइंट। इस डिसजॉइंट मेथड का नाम है एक्स इलेवेंथ, मेथड का नाम है इस डिसजॉइंट। करता क्या है? This method returns true, ये मेथड्स आपको ट्रू देता है इफ, इफ अगर उन दोनों में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं होगा, मतलब इंटरसेक्शन चेक कराता है ये। अगर इंटरसेक्शन नहीं हुई, मतलब इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, दो सेट में कॉमन एलिमेंट ना हो, तब तो ये ट्रू देगा, और अगर कॉमन मिल गया तो ये फॉल्स देगा। कैसे? If the two sets do not have any intersection, ऐसे वर्ड यूज कर सकते हैं, या अगर ज्यादा इंग्लिश इजी लैंग्वेज में लिखना है तो स्टूडेंट्स आप ये वर्ड भी यूज कर सकते हो, इफ बोथ द सेट्स या if the two sets do not have common element in them. जैसे मान लो आपकी पहली सेट है S T one dot is disjoint और डिसजॉइंट में एस टी टू, और <clears throat> जैसे इसमें मैं केस लेके चलता हूँ, मान लो print S T one dot is disjoint और एस टी टू। अब यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, कॉमन होगा तो फॉल्स देगा, और आपको दिख रहा है कि यहाँ पे दो दो एलिमेंट कॉमन है। मैं रन करता हूँ और ये देखो फॉल्स आया क्योंकि कॉमन था। मगर एक काम करता हूँ, जो कॉमन है ना मैं उन्हीं को हटा देता हूँ। एक डी कॉमन था, कि के कॉमन था ना, तो एक ये मैंने के हटाया और एक मैंने डी हटा दिया, और इसमें से भी के और डी दोनों मैं गायब कर देता हूँ। ये मैंने डी हटाया और ये मैंने के हटा दिया। अब देखते हैं ट्रू आता है कि नहीं, और रन करते हैं और आप नोटिस करोगे कि अब ट्रू आ रहा है। तो इस डिसजॉइंट मेथड भी होप सभी को क्लियर क्लियर है स्टूडेंट्स। तो इतने ही मेथड सेट में थे स्टूडेंट्स। आज हमने सेट के सारे मेथड्स भी कवर कर दिए। टोटल ग्यारह मेथड्स हैं। मेथड ऐड, क्लियर, कॉपी, दो पार्ट्स में वीडियो है। पहले पार्ट में ये पांच मेथड्स है और आज के पार्ट में बचे हुए मेथड्स मैंने कवर कर दिए विद एग्जांपल्स। ठीक है, अब नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा वो इन्हीं मेथड्स के ऊपर क्वेश्चंस होंगे। हम कुछ क्वेश्चंस कवर करेंगे कोडिंग, और उसके बाद मैं PYTHON Programming का एक नया चैप्टर शुरू करूंगा, that is functions. Most important topic है PYTHON Programming का। ठीक है स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। Till then keep watching and keep learning. Thank you, have a nice day everyone.